हमारे द्वारा पोस्ट की गई वीडियो पूरी तरह से मनोरंजन के लिए है। इस चैनल पे दिखाए गए किसी भी प्रकार की खरीदारी करने से पहले कृपया विक्रेता से स्वयं मिले। अगर आप खरीदारी करने के लिए किसी से संपर्क करते हैं तो ये आपकी जिम्मेदारी होगी और चैनल किसी भी नुकसान, धोखाधड़ी आदि के लिए उत्तरदायी नहीं होगा।
शादाब NATIONAL BAKRA TEAM Bhopal से जो हमारे बीच में यूट्यूब चैनल के हमारे पूरा कवरेज करने वाले साथी आए हैं, उनसे गुजारिश है कि वो जल्द डाइस पर तशरीफ़ लाएं। बड़ी मेहनत से और मशक्क़त से मंज़र आम पर लाने की बेपनाह कोशिश की है, हम उनके शुक्रगुजार हैं।
हमजा भाई को बुलवा लो थोड़ा सांपे बांधने के लिए।
अमीर हमजा ये भी डाइस पर आ जाएं।
आपके और भी जो भी है
यूट्यूब वाले आप पहुंचाते जाएं ऊपर भाई, भोपाल वाले भी आ जाएं, योगी भाई, गोगी भाई भोपाल वाले आ जाइए आप।
गोगी भाई भोपाल से, गोगी भाई, गोगी भाई, गोगी गोगी चैनल चैनल वाला
हाँ, अभी चैनल वालों का इसलिए कर रहे हैं ताकि फिर ये आपको कवर करने में आसानी हो जाएगी। गोगी भाई आ जाइए आप।
चीना भाई कोटा से,
चीना भाई कोटा वाले, उनकी टीम को पहुंचा दीजिए जो यूट्यूब वाले हैं,
जितने भी उनके साथ जो मैं
उनके साथ जो भी मेहमान हैं वो डाइस पर तशरीफ ले आए।
हमारे बीच में इज़्ज़त मआब मोहतरम हाजी कलीम गुड्डू साहब तशरीफ़ फरमा हैं, जिनकी क़यादत और क़यादत से जिनके आज की इस प्रोग्राम के अमल में आने की वजह रहे हैं, जिन्होंने हमारी नई नस्लों को और बकरेबाज़ों को एक नई जान पहचान और एक शौक़ पैदा करने की कोशिश की है। हम उनके भी इस मौके पर शुक्रगुजार हैं। हारून मामा पाली से जो तशरीफ़ लाए हैं, उनसे गुजारिश है कि वो जिन जिन हजरात को दस्तार बंदी हो चुकी है उनको माला पहना कर उनका इस्तकबाल करेंगे।
नदीम भाई जमजम,
और मोहतरम नदीम भाई साहब जमजम गॉट वाले, नदीम भाई साहब जमजम Goat farm वाले, उनसे भी गुजारिश है कि वो हमारे मेहमान का माला डालकर इस्तकबाल करें। देखिए आपके सामने मॉनिटर के ज़रिए भी आपको डिस्प्ले में बताने की कोशिश की गई आसानी के लिए। और आज के हमारे जो मेहमान यहाँ आए हैं उनका इस्तकबाल किया जा रहा है शहर उज्जैन अब्दुल रहीम हाजी साहब की जानिब से, उनके परिवार वालों की जानिब से। आप वो तमाम हज़रात जो इतनी गर्मी में बड़ी मशक्क़तें और मेहनत से सफ़र करके हमारे बीच में आज के इस प्रोग्राम की रौनक को दोबाला करने के लिए यहाँ तशरीफ़ लाए हैं, मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ, खैर मकदम करता हूँ, इस्तकबाल करता हूँ।
जुनैद भाई यूट्यूब चैनल वाले।
जुनैद भाई यूट्यूब चैनल वाले, जुनैद भाई अगर मेरी आवाज़ सुन रहे हों तो वो बराए मेहरबानी डाइस पर तशरीफ़ लाएँ।
मेरे भाई थोड़ा फटाफट आगे बढ़ा दे मानो, आगे बढ़ा के
ज़रा दस्तार में स्पीड बढ़ा दें भाई। जैसा कि मैंने एक बात पिछले एक प्रोग्राम में कही थी, शरीफ भाई मौजूद हैं क्योंकि हर प्रोग्राम में माशाअल्लाह ये हमारे साक्षी रहते हैं। अर्ज़ ये करना चाह रहा था कि दस्तार का प्रोग्राम इधर चल रहा है, दस्तार पे एक शेर मेरे जहन में आ गया कि सिर्फ दस्तार से, आपके इंदौर के राहत भाई का शेर सुना रहा हूँ मैं आपको, सिर्फ दस्तार से इज्जत नहीं मिलने वाली, सिर्फ दस्तार से इज्जत नहीं मिलने वाली, लोग किरदार की जानिब भी नज़र रखते हैं, लोग किरदार की जानिब भी नज़र रखते हैं। आज का ये अजीम शान प्रोग्राम जो दस्तारबंदी से और खैर मकदम से शुरू हो रहा है, बहुत जल्द आज के इस प्रोग्राम के जिस मकसद के लिए मुनक्किद किया गया है उसके मेहमान यानी वो बकरे जिनको तैयार किया है, जिनकी मेहनतें आपके सामने अभी ज़ाहिर होने वाली हैं, वो बहुत जल्द आपके बीच में हमने डिस्प्ले के लिए यहाँ पर बुलवाया है। ये पहला प्रोग्राम है कि आप लोगों के साथ में हमने उनको भी यहाँ ऐड किया है। और ये जो भी प्रोग्राम मुनक्किद किया जा रहा है और जो बकरे आपके सामने यहाँ आएंगे वो सारे बकरे कुर्बानी के लिए, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह उनकी कुर्बानी को कबूल फरमाए। अभी जितने भी बकरे आपके सामने यहाँ आने वाले हैं उन बकरों को आप देखेंगे तो आपको लगेगा, क्योंकि सारे यहाँ पर जितने भी बकरे वाले हजरात बैठे हैं या बकरे बाज हजरात बैठे हैं वो सब अहले नज़र हैं और वो जानते हैं कि बकरों को बनाने में और बकरों की खिदमत के अंदर क्या मेहनत और क्या मशक्क़त और कितनी तवज्जो दरकार होती है, वो आप खुद महसूस करेंगे, क्योंकि ये स्पेशल प्रोग्राम है जो आपके सामने मुनक्किद किया जा रहा है। आज का ये प्रोग्राम ख़ास तौर से आप लोगों की इतनी मशक्क़तें और मेहनतें और सफ़र की सहूबतें बर्दाश्त करके आप यहाँ आए हैं, उसके एजाज़ में हमने भी ये कोशिश करी है कि हमारे मेहमानों को हम पूरे हिंदुस्तान में ये लाइव टेलीकास्ट आपको दिखाया जा रहा है। आप जितने भी मेहमान बैठे हैं इन सबको और हमारे इस प्रोग्राम के हमारे मेहमानान को जो डाइस पर तशरीफ़ फरमा है, इन सबको डायरेक्ट लाइव टेलीकास्ट तीनों यानी यूट्यूब चैनल भोपाल और world God team Ajmer Sharif और कोटा से यूट्यूब चैनल के तीनों तीनों ही हमारे ग्रुप इसको कवर कर रहे हैं और ये डायरेक्ट टेलीकास्ट किया जा रहा है। अब मैं अगले इस प्रोग्राम और सेशन के सेकंड स्पेल को स्टार्ट करूं। मैं हमारे तीनों चैनल्स के जो ज़िम्मेदार हैं, जिनका एजाज़ और सम्मान हो चुका है, वो बराए मेहरबानी सामने कवरिंग के लिए आ जाएं। हमारे जो मेहमान यहाँ डाइस पर हैं, चैनल के जो भी साहिबान हैं, उनसे गुजारिश है कि वो नीचे तशरीफ़ ले आएँ ताकि प्रोग्राम को कंडक्ट कर सकें, कवर कर सकें। और बाकी मैं अगले मेहमानान के रूप में हमारे बीच में आज के हमारी एक ऐसी अजीम शान शख्सियत जो पूरे हिंदुस्तान में जानी और पहचानी जाती है, जो आज के हमारे इस प्रोग्राम के माशाअल्लाह चीफ गेस्ट भी हैं और इस पूरे परिवार के ऊपर आप लोग यकीन जानिए कि काफ़ी उनकी मोहब्बत और शफ़क़त रहती है। मेरी मुराद है जनाब मोहतरम इज़्ज़त मआब ज़मज़म Goat farm के हमारे मेहमान अताउल्लाह खान साहब से। अताउल्लाह साहब आज के हमारे इस मेहमान के चीफ गेस्ट हैं। मैं चाहता हूं कि थोड़ी तालियों का इस्तेमाल कर लें तो बेहतर होगा। अब आप खाने और पानी सबसे फारिग हो गए हैं ताकि इस प्रोग्राम में बाकायदा थोड़ा सा मज़ा आए। हमारे बीच में अताउल्लाह खान साहब जो आज के इस प्रोग्राम के चीफ गेस्ट हैं वो आ चुके हैं, वो हमारे बीच में तशरीफ़ ले आए। इनकी दस्तारबंदी की जा रही है। ये जमज़म Goat farm कोटा का एक सबसे मारूफ और मशहूर Goat farm है और जिसने काफ़ी हिंदुस्तान में अपना नाम रोशन किया है। उसके चीफ, उसके बड़े जमज़म Goat farm के अताउल्लाह साहब जिनकी दस्तार की जा रही है, वो आज के हमारे इस प्रोग्राम के चीफ गेस्ट हैं।
जोधपुर है, जोधपुर के, कोटा के नहीं, जोधपुर के, जोधपुर से हैं।
मैं थोड़ा सा करेक्शन कर लूँ, आप जोधपुर से आपका ताल्लुक़ है अताउल्लाह भाई साहब का, मैंने कोटा कह दिया। और साथ ही अब इनको बुला लेता हूँ, नदीम भाई है ना, मिज़ान भाई।
अभी हाँ, मिजान भाई और नदीम भाई सबको बुला रहे हैं। हाँ
अब मेरी फहरिस्त में जो अगले नाम हैं उनसे भी मैं दरख्वास्त करता हूँ कि जनाब नदीम भाई साहब जमज़म Goat farm के ज़िम्मेदार नदीम भाई साहब आवाज़ सुन रहे हैं तो वो डाइस पर तशरीफ़ ले आए। जनाब मीज़ान भाई साहब, मीज़ान भाई वो भी डाइस पर तशरीफ़ लाए। मोहतरम गिरामी कद्र हाजी लाल मोहम्मद शेख साहब जमज़म Goat farm से, उनसे भी मेरी दरख्वास्त है कि वो डाइस पर तशरीफ़ लाएँ ताकि आज आपकी दस्तार बांधकर आज का सम्मान, आपका एजाज़ किया जा सके। और हमारी ये खुशनसीबी कि आप जोधपुर, कोटा, भोपाल, इंदौर और उज्जैन ज़िले के बहुत सारे छोटे छोटे और बड़े बड़े गांव और शहर से यहाँ हमारी इस महफिल के अंदर आए और हमारी इस महफिल को रौनक बख्शी। मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। और वसीम भाई को उनको बुला लें।
हाँ, जयपुर से।
अब अगली फहरिस्त में जयपुरी के मेरे चार अजीज़ हजरात को मैं बुला रहा हूँ। मैं सबसे पहले तो ये माजरत चाहूँगा कि जिसका जो मकाम और मर्तबा है उसमें कभी मेरे से नाम ऊपर नीचे हो जाएं उसकी शख्सियत के मुताबिक तो मैं माफ़ी चाहता हूँ। भाई किसी बड़ी शख्सियत का नाम कभी नीचे आ जाए और किसी छोटे बंदे का, छोटा और बड़ा तो नामों से होता है, लेकिन उसके लिए मैं पहले से ही माजरत चाह लेता हूँ। वसीम भाई जयपुर से, वसीम भाई साहब जयपुर वाले, उनसे गुजारिश है कि वो बराए मेहरबानी डाइस पर तशरीफ़ लाएँ।
तालियां बजा
भाई तालियों में कंजूसी ना करें, तालियां बजाकर जो भी मेहमान हमारे यहाँ उनका इस्तकबाल, जैसे ही मैं नाम पुकारूं दो मिनट के लिए तालियां बजा दिया करें। और ख़ास तौर से उज्जैन वाले आपके हाथ छोड़ें भाई, अपन बाद में बात करते रहेंगे, दिन भर तो आप बात करते रहे हो। तो जनाब सादिक भाई साहब जयपुर वाले, सादिक भाई साहब जयपुर वालों के लिए तालियां बजाइए।
वहाँ पे कोई भी नहीं खोले।
और ये साफे जो बंदे हैं माशाअल्लाह आपके चेहरे पर बहुत अच्छे जच रहे हैं, इसको बंदे रहने दें, आप खोलेगा नहीं। उमेर भाई साहब जयपुर, मोहतरम जनाब उमेर भाई जयपुर से तशरीफ लाए, जोरदार तालियों से इस्तकबाल करें।
एक और है ना जयपुर।
एक और नाम मेरी फहरिस्त में जयपुर से है, जनाब राजा भाई साहब जयपुर वाले। ये पांच हजरात क्यों भाई इधर चले गए? आप भी इधर आइए ना, आप बिरादरी में ही भाई, बिरादरी से बाहर नहीं है, आ जाइए आप। ये तीनों बच्चे पीछे आ जाओ बेटा, काफी जगह आपके लिए रखी गई है, कोई भी साहब इधर उधर ना बैठे, आपके बैठने का माकूल इंतजाम किया गया है। मैं अब बुलाने जा रहा हूं पाली से तशरीफ लाए जनाब हारून मामा साहब को कि वो भी डाइस पर तशरीफ रखें। हारून मामा साहब कहाँ हैं? जी जी साहब,
ईरान मोदी।
जोधपुर से तशरीफ लाए। अभी सरनेम में जिनका नाम पूरे हिंदुस्तान में लिया जा रहा है मोदी, इनका भी आगे मोदी लगता है, तेहरान मोदी साहब। तेहरान मोदी साहब अगर मेरी आवाज़ सुन रहे हो तो बराए मेहरबानी डाइस पर तशरीफ लाएं, आ जाइए साहब। मोदी साहब के लिए देखो, रोड पे जाते हुए लोग सोच रहे हैं कि मोदी साहब बकरे के प्रोग्राम में कैसे आ गए। तेहरान मोदी साहब हमारे बीच में तशरीफ लाएं।
अल्लाह भाई का थोड़ा बढ़ा देना हाथ में।
ये उस्ताद ऑल इंडिया बकरे ट्रांसपोर्ट करते हैं, एक छोटा सा कमेंट है।
तेहरान मोदी साहब की जो जोधपुर से तशरीफ लाएं, हर आदमी अपने फ़न में माहिर है। आपका छोटा सा एक तारुफ दे दूं कि तेहरान मोदी साहब जो हैं ये इंटरनेशनल बकरे सप्लाई करते हैं। आप लोग हम इंदौर, भोपाल, उज्जैन, बॉम्बे वगैरह यहाँ तक करते हैं। तेहरान मोदी साहब की खासियत ये है कि इनके जो कस्टमर्स हैं और इनके चाहने वाले जो हैं वो इंटरनेशनल लेवल पर हैं। आप अपने बकरों को तैयार करते हैं और वो तैयार बकरे करके बाहर फॉरेन्स के अंदर यू ए ई, मस्कत और शारजाह, सऊदी अरबिया इधर अपने बकरे पहुंचाते हैं। इनके लिए एक ज़ोरदार ताली स्पेशल मरा दी।
जनाब भोपाल से तशरीफ़ लाए मोहतरम जनाब शहाब अली साहब। शहाब अली साहब अगर मेरी आवाज़ सुन रहे हों, भोपाल से तशरीफ़ लाएँ, वो बराए मेहरबानी डाइस पर तशरीफ़ लाएँ। हमारे शहर की राजधानी भोपाल, और भोपाल के अंदर बकरों का काफ़ी शौक़ है उनको तैयार करने का। ऐसी हमारी शख्सियत शहाब अली भाई साहब यहाँ हमारे बीच में तशरीफ़ लाए हैं। मैं गुजारिश करता हूँ कि वो डाइस पर लाएँ। अगला नाम है भोपाली से अमीन भाई साहब। अमीन भाई साहब अगर मेरी आवाज़ सुन रहे हों तो वो भी यहाँ डाइस पर तशरीफ़ लाएं ताकि दस्तार बांधकर उनका इस्तकबाल किया जा सके। ज़ोरदार तालियों से इनका इस्तकबाल करें। हमारे जो मेज़बान हैं उज्जैन के तमाम हजरात, वो उनके हाथ नहीं हिल रहे हैं तो मैं उनको इधर साइड में खड़ा करता हूँ। हाँ, ज़रा ऊंचा हाथ करके बजा दी, मालूम पड़ जाए मुझे बजा रहा। आप बजाएंगे तो सब बजाएंगे ना भाई, प्रोग्राम की जीनत तो आप लोग ही हो ना। मुझको मालूम है महफिल की रोशनी हूँ मैं, उनको डर ये है कि महफिल ख़राब कर दूंगा। जनाब शानू भाई साहब लिनेटरी
नटे
लट नटलेरी लटेरी से तशरीफ़ लाए हुए शानू भाई साहब लटेरी वाले हमारे बीच में आए हैं, उनसे भी गुजारिश है कि वो बराए मेहरबानी डाइस पर ले आए।
ये होगा सर,
इंदौर से अब्दुल अमीन कुरैशी साहब है ना,
हो गए गए आ गए आ गए।
अमीन कुरैशी पहलवान साहब आ गए क्या? जी साहब। और जनाब भैयू पहलवान साहब रिसाला वाले वो भी आ चुके हैं।
जनाब शरीफ भाई फूल वाले, हाँ शरीफ उस्ताद इंदौर खजरान,
और अपने शरीफ शरीफ भाई फूल वाले हमारे बीच में इंदौर के उस्ताद शरीफ उस्ताद वो हमारे बीच में यहाँ तशरीफ़ रखते हैं। मैं चूँकि फासले की मुनासिबत से आपकी उस्तादी को पूरे शहर मानता है, कबूल करता है, सूबे में आपकी पहचान है, ऐसे शरीफ उस्ताद फूल वालों को मैं दरख्वास्त करता हूँ बहुत ही अदब के साथ, तालियों के साथ उनका इस्तकबाल करें और तशरीफ़ लाएँ।
आरिफ भाई मास्टर महू से, महू से आरिफ भाई मास्टर।
है आरिफ भाई साहब मास्टर
महू
महू से जो तशरीफ़ लाए हैं, उनसे भी गुजारिश है कि वो बराए मेहरबानी शरीफ भाई लेकर आइए आप इनको। जी, आपकी जोड़ी सलामत रखे अल्लाह ताला।
अब्दुल्ला पठान साहब देवास,
मोहतरम अब्दुल्ला पठान साहब देवास, अब्दुल्ला पठान साहब, देखिए अब्दुल्ला पठान साहब के चाहने वालों की तालियां अलग ही आवाज़ दे रही हैं, जोरदार तालियों से इस्तकबाल कीजिए।
जी साहब, और कौन बच रहा है?
आप नहीं दिया नाम है?
ये हाँ हाँ सर,
वहीद भाई नागदा से,
नागदा से तशरीफ़ लाए हमारे आज के मेहमान वहीद भाई साहब। वहीद भाई साहब
मोइन भाई इंदौर से,
इंदौर से तशरीफ़ लाए हुए जनाब मुईनुद्दीन साहब, मोइन भाई साहब, आइए मोइन भाई, आइए आइए।
इंदौर से सिक्कू भाई,
और इंदौर ही से जनाब सिक्कू भाई साहब, मोइन भाई आइए, सिक्कू भाई साहब आप भी तशरीफ़ लाए।
मोइन भाई के उस्ताद भी,
मोइन भाई के उस्ताद साहब यहाँ तशरीफ़ रखते हैं, उनसे भी गुजारिश है कि जहाँ आपके शागिर्द आ रहे हैं वहाँ आपका होना ज़रूरी है। और मोइन भाई आप आगे आ रहे हैं, आपके उस्ताद पीछे आ रहे हैं। उस्ताद के लिए शेर कहता हूँ कि सिर्फ तुम चाहे जितनी ऊंचाई हासिल कर लो यूकेलिप्टस। शरीफ भाई शेर सुनिए, शरीफ भाई किधर गए? शरीफ भाई, यूकेलिप्टस वो बड़ा वाला झाड़ जो होता है ना, यूकेलिप्टस जो ऊंचाई वाला झाड़ होता है जिससे बाम बनती है। शागिर्द के लिए ये शेर मोइनुद्दीन भाई के उस्ताद मोहतरम के लिए कि तुम चाहे जितनी ऊंचाई हासिल कर लो यूकेलिप्टस, आम की अमराइयों का तजर्बा और बात है। तो ये आम की अमराइयाँ जो तजर्बा लेकर आती हैं, उस्ताद के बगैर आप समझ सकते हैं कि जब आखिर में शागिर्द कहीं ना कहीं ये समझता है कि मेरा Bakra वज़न गेन नहीं कर रहा, हाइट गेन नहीं कर रहा है, इसके पैर कमज़ोर हो रहे हैं, इसको फला प्रॉब्लम हो रही है, तो वो कहाँ जाता है आप बताइए? उस्ताद के पास।
भैया भाई इंदौर,
तो मैं ऐसे उस्ताद को भी यहाँ पर आज के इस प्रोग्राम के अंदर एजाज़ करता हूँ, सम्मान करता हूँ, स्वागत करता हूँ। और
भैया भाई इंदौर,
इंदौर से तशरीफ़ लाए जनाब भैया भाई साहब। भैया भाई अगर मेरी आवाज़ सुन रहे हो तो वो डाइस पर तशरीफ़ लाए।
उनेल करना से याकूब भाई,
कर्नावत उन्हें से तशरीफ़ लाए याकूब भाई साहब।
याकूब भाई,
याकूब भाई साहब उन्हें कर्नावत से, हमारे करीब का एक देहात है जहाँ से उन्हें के बकरे बड़े मशहूर हैं, उनसे भी गुजारिश है कि वो डाइस पर तशरीफ़ लाएं ताकि दस्तार बांधकर आपका इस्तकबाल किया जा सके। दस्तार कोई भी ना बांधे। हमारे यहाँ की लोकल चैनल, मध्य प्रदेश सूबे की कुछ चैनल्स और नेशनल चैनल इसको शाया करेंगी। और आप माशाअल्लाह आपके चेहरे पर जो दस्तार नज़र आ रही है वो जितने अच्छे ढंग से हमारे छोटे भाई ने दस्तार बांधी है वो काबिल तारीफ़ है।
जी, उन्होंने लेकर जाओ बेटा।
नदीम भाई इंदौर से,
इंदौर से तशरीफ लाए हुए नदीम भाई कुरैशी, नदीम भाई कुरैशी इंदौर से तशरीफ लाए।
नदीम भाई कुरैशी, और इंदौर से जैद भाई,
जैद भाई इंदौर वाले, वो भी साथ में आ जाएं। नदीम भाई के साथ में जैद भाई इंदौर वाले।
गुड्डू भाई रिसाले वाले।
और रिसाले ही से जनाब गुड्डू भाई साहब, गुड्डू भाई साहब रिसाले वाले।
क्या हुआ, कहाँ है वो? है क्या, है है कहाँ है वो? गुड्डू भाई के भतीजे आरिफ भाई अपने,
आरिफ भाई साहब जो हमारे गुड्डू भाई के भतीजे भी हैं, उनसे भी मैं दरख्वास्त करता हूं कि वो भी डाइस पर तशरीफ़ लाएं। हमारी एक ज़रा सी छोटी सी कोशिश आपके सामने।
किसके? आरिफ भाई को, गुड्डू भाई के
आरिफ भाई, गुड्डू भाई के भतीजे आइए ना भाई, गुड्डू भाई के भतीजे मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, आइए आप, तालियां बजा दीजिए भाई। ये कलीम गुड्डू साहब जो हैं हाजी साहब, उनके भतीजे हैं। आप इनको ढूंढोगे कि ये तो बकरे में थे ही नहीं, क्यों साहब? तो वो भी यहाँ डाइस पर तशरीफ़ लाए हुए हैं, उनका भी इस्तकबाल किया जा रहा है।
मऊ से आरिफ भाई मास्टर के लड़के।
मास्टर साहब के लड़के महू से तशरीफ़ लाए हैं, आरिफ मास्टर साहब के नाम मुझे याद नहीं आ रहा, उनसे गुजारिश है कि वो भी डाइस पर आ जाएं। आरिफ मास्टर साहब के साहबजादे वो भी डाइस पर आ जाएं।
एक वहाँ लगवा दो, हाँ वहीं लगवा।
अहमद भाई आपके पोते, एक छोटा सा उस्ताद जो बकरेबाजी का इतना शौक़ रखता है कि वो हाजी कलीम गुड्डू साहब की गोद में से ही नहीं उतर रहा और वो बार बार उनकी जान खा रहा है कि बकरे तो आए ही नहीं, आप लोग आए हुए, आपके आने से उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। वो कलीम गुड्डू साहब उसको समझा समझा के बिठाए हुए हैं। क्या नाम है हमारे बच्चे का? अहमद भाई। अहमद भाई, ये इस बच्चे का नाम है, हमारे पोते का। हम इसका भी इस्तकबाल करते हैं। ये भी आज के हमारे डाइस के मेहमान हैं और हमारे वो तमाम मेहमान जो इस शदीद गर्मी में हमारी एक ज़रा सी गुजारिश पर, एक दावत के ऊपर जो बज़रिए फ़ोन दी गई थी, वो यहाँ आए, अपना कीमती वक्त दिया। मैं उन सब का और जो शहर के ख़ास हज़रात हैं उन तमाम लोगों का भी इस डाइस और मंच की जानिब से जनाब हाजी अब्दुल रहीम पहलवान साहब और उनके अहबाब, उनके रुफ़क़ा, उनकी फैमिली, उनके ग्रुप की जानिब से मैं उन तमाम का इस्तकबाल करता हूँ, खैर मकदम करता हूँ।
भाई बकरों के लाने का इंतज़ाम जल्दी से किया जाए। भाई भाई
डॉक्टर खलीक शेख नागजिरी, खलीक शेख आदर्श नगर से।
आदर्श नगर से जनाब शेख खलीक साहब, शेख खलीक साहब आदर्श नगर नागजिरी से, वो भी यहाँ डाइस पर तशरीफ़ लाएँ। और यहाँ इसके अलावा भी बहुत सारे बकरेबाज मैं महसूस कर रहा हूँ यहाँ बैठे हुए हैं, लेकिन चूँकि वो यहाँ के मेज़बान हैं, यहाँ आज के प्रोग्राम के वो परिवार के सदस्य हैं, उनका भी मैं इस्तकबाल करता हूँ, जिन्होंने बहुत अच्छे अच्छे बकरे बनाकर उनकी खूबसूरती के एतबार से, उनकी तैयारी के एतबार से उनको यहाँ पेश किया है, शहर में अपना एक नाम बनाया है और उन्होंने इस प्रोग्राम के अंदर तशरीफ़ लाकर अपनी मौजूदगी से प्रोग्राम को ज़िंदगी बख्शी, रौनक बख्शी। हम उन तमाम के शुक्रगुजार हैं।
अफजल भाई इंदौर, इंदौर से।
इंदौर से जनाब मोहतरम अफजल भाई साहब, अफजल भाई साहब इंदौर से। किसी के लिए ज़्यादा तालियां और किसी के लिए कम तालियां, अल्लाह मियाँ समझ लेगा आपको, बराबर से बजाओ भैया, हाँ सबके लिए एक जैसी ताली होना चाहिए।
शरीफ भाई के साहबजादे राजा।
शरीफ भाई के साहबजादे जनाब राजा, राजा साहब आ जाइए आप भी। हमारे शरीफ भाई के साहबजादे यहाँ तशरीफ़ लाए हुए हैं। अगर आपको शरीफ भाई की जवानी देखना है तो उनके साहबजादे आ रहे हैं, देख लीजिए, माशाल्लाह बिल्कुल हूबहू कॉपी है। क्यों साहब? हाँ हाँ, तो बच्चे को देख के लग रहा है मेरे को। हाँ बेटे, आज के इस प्रोग्राम में हमारे बीच में इस होटल प्रेसिडेंट के मालिक पूर्व पार्षद हाजी कलीम गुड्डू साहब, जो अपना इतना कीमती वक्त निकाल कर हमारे बीच में आए और हमारे इस प्रोग्राम को जिला बख्शी, हम उनका इस्तकबाल करते हैं। साथ ही जोधपुर से चीफ गेस्ट की हैसियत से हमारे सरपरस्त परिवार के मुखिया और बकरेबाजी में हौसला देने वाले जनाब अताउल्ला साहब जोधपुरी, जो आज के चीफ गेस्ट हैं, हम उनका भी इस्तकबाल करते हैं। जमजम Goat farm के नदीम भाई साहब, निज़ाम भाई साहब, हाजी लाल मोहम्मद शेख साहब, हारून मामा पाली से, वसीम भाई जयपुर, सादिक भाई जयपुर, उमेर भाई जयपुर, राजा भाई जयपुर, जनाब तेहरान मोदी जोधपुर, शाहब अली भाई साहब भोपाल, अमीन भाई भोपाल, शानू भाई लिनेटरी, अमीन कुरैशी पहलवान साहब इंदौर, भैयू पहलवान साहब रिसाला इंदौर, तमाम यूट्यूब चैनल के भोपाल से तशरीफ़ लाए हुए हमारे मेहमान, कोटा से चीना भाई के साथ टीम के साथ तशरीफ़ लाए हुए हमारे तमाम यूट्यूब के जिनके लाखों सब्सक्राइबर इस शौक़ में शामिल हैं, और वर्ल्ड गॉड टीम अजमेर शरीफ से तशरीफ़ लाए हुए जिनकी कोशिशों से आपका ये प्रोग्राम लाइव टेलीकास्ट पूरे हिंदुस्तान में नशर किया जा रहा है, हम उन तमाम के शुक्रगुजार हैं। एक पत्थर की भी तकदीर संवर सकती है, शर्त यह है कि सलीके से तराशा जाए। आप उसको तराश कर किसी भी भगवान का स्वरूप दे देते हो, हिंदू माइथोलॉजी में जानते हैं, आपने उसको अच्छा तराश के कृष्ण बना दिया, सरस्वती बना दिया, शिव बना दिया, तो एक पत्थर की भी तकदीर संवर सकती है। किस तरीके से एक बच्चा लेकर आते हैं, उस बच्चे के हाथ पैर देखते हैं, उसकी गर्दन, उसकी आंखें और उसकी काट वाट देखते हैं, और उस्ताद कह देता है ये एक अस्सी बैठ जाएगा, इसकी हाइट इतनी हो जाएगी, ये अभी बच्चा ही है। तो मैं उसी बात को ध्यान में रखकर आप बकरे बाज लोगों के लिए ये शेर पेश कर रहा हूं कि एक पत्थर की भी तकदीर संवर सकती है, शर्त यह है कि सलीके से तराशा जाए। पत्थर मुझे कहता है मेरा चाहने वाला, पत्थर मुझे कहता है, पत्थर पर बात आ रही है तो बकरे के पस मंजर में बात सुने कि पत्थर मुझे कहता है मेरा चाहने वाला, मैं मोम हूं उसने मुझे छूकर नहीं देखा। मैं मोम था, अब शेर सुनिए कि मैं मोम था एक आंच में पिघल जाता। मेहमान मैं जो बात कहना चाह रहा हूं वहां तक पहुंच जाए। मैं मोम था एक आंच में पिघल जाता, तेरा सुलूक पत्थरों में ढाल गया मुझे। मैं मोम था एक आंच में पिघल जाता, तेरा सुलूक पत्थरों में ढाल गया मुझे। पत्थर मुझे कहता है मेरा चाहने वाला, मैं मोम हूं उसने मुझे छू कर नहीं देखा। तो सामाइन हजरात, आज हमारे बीच में माशाअल्लाह उस्तादी, बकरे की उस्तादी के लाइन से बहुत बड़ी बड़ी शख्सियतें आई हैं। इमरान भाई मौलाना ठेकेदार साहब, वो अगर मेरी आवाज़ सुन रहे हैं तो डाइस पर तशरीफ ले आए।
एक बकरे के प्रोग्राम में एक मरहला ऐसा गुजरा, जो उस्ताद लोग हैं शायद भूल गए हों, बाकी मुझे नाजिम हूँ, मुझे याद है कि एक बच्चा जो ताज़ा ताज़ा नया नया बकरा बाज बना था उज्जैन में, शायद आप उसमें नहीं थे, और करने से जो हासिल होगा वो वो हासिल होगा कि इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि उन्होंने अपने उस्ताद के पास बीस साल बीस साल तालीम हासिल करी और उनसे पूछा गया कि क्या हासिल करा, तो बोला कि काश मैं बीस साल तालीम हासिल नहीं करता, एक बीस साल में सिर्फ अदब को सीखता मैं। सबको देखने दीजिए।
फैजान फैजान भाई इंदौर से शरीफ भाई के लड़के।
फैजान भाई इंदौर से शरीफ भाई के लड़के, वो भी डाइस पर आ जाएं। फैजान भाई शरीफ भाई के लड़के डाइस पर तशरीफ लाएं। तालियां बजा दें भाई। देखिए अब बकरों के लिए भी ताली बजाओ भाई, ये अपना वजन बढ़ाने के लिए उसकी जान निकाल देते हैं। देखो वो आपके सामने खड़ा हुआ है। अगर बकरे का इंटरव्यू ले लो तो वो सबसे ज्यादा बददुआ उसके उस्ताद को ही देगा। क्यों साहब का। चलिए दूसरे को लेकर आ जाएं भैया, दूसरा Bakra लाएं। आप ये देख रहे हैं कि ये बकरे का कंपटीशन नहीं है, यहाँ किसी और बकरे बाज के बकरे शामिल नहीं हैं, ये एक ही परिवार के बकरे हैं और ये सब माशाअल्लाह कुर्बानी के लिए हैं। इसके पहले मुझे शरीफ भाई ने याद दिलाया कि एक जो उज्जैन का सबसे भारी Bakra अभी तक जो कुर्बानी किया है वो इसी परिवार ने खरीद कर किया है। किसने करा था वो पाला? किसने था? साजिद पहलवान ने पाला था उसको, और हाजी साहब अब्दुल रहीम पहलवान साहब उन्होंने करा था। इसके लिए जोरदार तालियां बजा दें। ये बच्चे बैठ जाए बेटा, बच्चे बैठाओ, इन बच्चों को बैठाओ भाई, ये प्रोग्राम डिस्टर्ब हो रहा है। बच्चों को बैठाइए आप। बच्चे अगर नहीं बैठेंगे तो बकरे नहीं दिखाएंगे बेटा। बच्चों बैठ जाओ आप। ए बेटा बच्चे बैठो बैठो।
भाई राजा भाई हाजी साहब नाज रेडियम।
हाँ हाजी साहब नाज रेडियम वाले, हाजी साहब नाज रेडियम वाले, राजा भाई मेरी आवाज सुन रहे हैं तो आ जाएं। नाज रेडियम वाले राजा भाई,
पानी मंगवाना।
देखिए माशाल्लाह जो Bakra आ रहा है, मैं चाहता हूं कि तालियां आपकी रुकनी नहीं चाहिए, जोरदार तालियों से इस्तकबाल कीजिए। आप पीछे आ जाओ, उधर आ जाओ, उधर आओ, उधर आओ, उधर आओ। देखिए माशाल्लाह, और आगे ले जाओ, जोरदार तालियां, ताली में कंजूसी मत कीजिए भाई।
माशाअल्लाह, देखिए क्या मेहनत नजर आ रही है। कुर्बानी के लिए इतना बेहतरीन जानवर आपके सामने पेश किया जा रहा है। अल्लाह इनकी कुर्बानी को कबूल फरमाए। जोरदार तालियां इस बकरे के लिए, जोरदार तालियां। देखिए पीछे जो कत्थई आया है, ये जोड़ देखिए आप, माशाअल्लाह। इधर हट जाओ बेटा, आप इधर आ जाओ, इधर आ जाइए आप। भाईजान इधर से हट जाइए, सामने से। भाईजान पीछे आ जाइए ना, पीछे। हाजी कलीम गुड्डू साहब कहाँ चले गए? जब बकरे आ गए तो आप ऊपर आइए, अरे इधर आइए। अरे आओ तो सही, ये बकरे नाराज हो जाएंगे नहीं तो। ये कुर्बानी पर आपका दामन पकड़ लेंगे अल्लाह के वहां। आ जाइए आप। हाजी कलीम गुड्डू साहब हमारे बीच में है, मैं दरख्वास्त करता हूं कि वो हमारे बीच में डाइस पर तशरीफ लाएं। आइए हाजी साहब। अरे इधर तो आओ साहब। अरे क्या कर रहा है,
आओ उस्ताद, और उस्ताद का पीछे रह गए।
क्या कर रहा हो यार?
इसके पास खड़ो।
क्यों साहब,
अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह।
ये तो पूरे परिवार को अकेले ही बिठा के ले जाएगा, है नहीं?
अल्लाह बद नजर कुर्बानी कबूल कर।
हाँ, बकरों की तैयारी देखकर लग रहा है ये एक Bakra एक को नहीं पूरे परिवार को ही बिठा के ले जाएगा। सारे पहलवान जो भी हैं हमारे, सबके लिए एक ही Bakra काफी है। अल्लाह इनकी कुर्बानी को कबूल फरमा ले। हाँ, जैसे पहलवान घराने से हैं वैसे बकरे भी पहलवान हैं। अब मैं चाहता हूँ कि जिन्होंने इतनी मेहनत करके पूरे परिवार की तरफ से मैं चाहता हूँ कि जनाब गोलू भाई, जिन्होंने अथक मेहनत करी है इन बकरों को यहाँ तक पहुँचाने में और उनकी शायान शान खिलाई करके उनको इतना तैयार किया, उनकी भी दस्तारबंदी करने के लिए मैं दरख्वास्त करूंगा जनाब गोलू भाई यहाँ आ जाएं। साथ में
मुन्ना वही गैरेज वाले को स्टेज पे बुलाओ।
मुन्ना भाई गैरेज वाले वो भी डाइस पर तशरीफ ले आए। मुन्ना भाई गैरेज वाले भैया एक बार और बजा दो ताली अगर बकरे पसंद आ गए हो तो। ताली नहीं बजेगी तो ऐसा लगेगा कि बकरे पसंद नहीं आए आपको।
बबलू भाई पिपलोन वाले, बबलू भाई पिपलोन वाले।
बबलू भाई साहब पिपलोन वाले वो भी डाइस पर तशरीफ लाएं। बबलू भाई साहब पिपलोन वाले वो भी डाइस पर तशरीफ ले आए। ये बच्चे जो खड़े हुए बैठे भाई इधर से इधर आ जाओ बेटा, आप इधर आइए, जल्दी आइए जल्दी आइए, प्रोग्राम आगे नहीं बढ़ेगा वरना। आप भी, अरे बच्चों को मत भेजो, आप भी बैठो भाई, आप भी आ जाओ, आप भी आ जाइए, जो भी खड़े हुए हैं सब इधर आ जाइए। आप, आपका इंतजाम नहीं हो तो समझ में आता है, सब बैठने का इंतजाम, आप बैठिए बैठिए, आप बैठिए, तशरीफ रखें। ये गर्मी की वजह से हाँफ रहा है।
हाँ क्या कूलर हो रही, क्यों कूलर लगा के बैठा रहता है ना।
बकरे उतार लीजिए भाई, धीरे से उतार लीजिए बकरे। माशाअल्लाह।
बच्चों हट जाओ बेटा आप।
कलीम भाई को ऊपर बुला के साफा बनवाना। कलीम भाई, कलीम भाई बोल।
कौन से?
हमारे छोटे भाई कलीम भाई, उनकी दस्तारी गलती से रह गई, मैं माफ़ी चाहता हूँ। कलीम भाई से दरख्वास्त है कि वो डाइस पर तशरीफ़ लाए ताकि उनकी दस्तारबंदी की जाए। कलीम भाई दस्तारबंदी भाई कलीम भाई के लिए इधर आ जाइए।
अपना उज्जैन के जो है उन छोरों के नाम ले लो।
हाँ बोलो।
है ना? पहला ले अपने क्या नाम, साजिद पहलवान
साजिद पहलवान उज्जैन, आप वो तशरीफ लाएं डाइस पर।
उज्जैन,
अब हमारे उज्जैन के मेहमान को बुला रहे हैं इमरान भाई साहब मिल्कीपुरा।
इमरान भाई मिल्कीपुरा, शाहिद बाबा।
सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जोरदार तालियां बजाइए इसके लिए। वाह वाह वाह। देखिए मेरे को ये कहना पड़ रहा है, इतने बकरों की किस्में हैं और अल्लाह ताला ने सूरह रहमान में फरमा दिया कि फ़बी अय्या आलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। राजस्थानी, मालवी, मारवाड़ी, जमुना पारी और पता नहीं कौन कौन सी नस्लें हैं आपके सामने। माशाअल्लाह, जोरदार तालियां बजाइए। इधर आइए आप। ओ वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह। सू सू कर दिया उसने। पीछे ले, पीछे ले। वाह, एक और आया आपके सामने, इसके लिए भी जोरदार तालियां। अगर आप तालियां बजा रहे हैं तो समझ लीजिए कि हाँ बकरे पर मेहनत की गई है। ओ हो हो, एक और आया Bakra, देखिए आप, ये सारे बकरे कुर्बानी के हैं। जी बैठ जा बेटा, बैठ जा तू। हे हमजा,
मजबूत भरोसा अपने सपनों पे करना, जितने मुंह उतनी बातें, गौर कितनों पे करना। आज लोगों की बारी जो कहें कह लेने दे, तेरा भी दिन आएगा उस दिन हिसाब चुका के रहना।
ये कौन सी नस्ल है ये?
ये पंजाबी है, ये भी पंजाबी है। यहाँ यहाँ से कान पकड़े
यहाँ से जड़ में से
आ जाओ।
वापस आना पड़ता है, फिर आप वापस आना पड़ता है। इसी के साथ मैं ये इसके बकरे की खूबसूरती और बनावट की शान में दो शब्द शरीफ उस्ताद और हमारे भैयू उस्ताद से गुजारिश करूंगा।
हम्म हाँ बोलो बोलो बोलिए।
भैयू उस्ताद,
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम। हाँ
माशाअल्लाह बकरे की बनावट बहुत अच्छी है और बहुत बढ़िया है और खूबसूरत भी है।
पास में पास में। हाँ हाँ हाँ।
अल्लाह ताला इनकी कुर्बानी कबूल फरमा। और इनको ये भी हारून मामा ने Bakra दिया था इनको और उसका Bakra बहुत अच्छा बना माशाअल्लाह।
हेलो हेलो चालू चालू।
देखिए है ना,
हेलो हेलो बेटा वॉल्यूम आवाज़ आवाज़।
अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बढ़िया Bakra है, बहुत भारी वाला Bakra है।
हेलो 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 लो बोलो आप इसमें।
शरीफ उस्ताद।
हम्म वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आज गोलू भाई ने, वसीम भाई ने प्रोग्राम रखा है एम पी में, मेरे हिसाब से तो कुर्बानी वाले ने शायद ही किसी ने इतना बड़ा प्रोग्राम रखा होगा अभी तक।
बिल्कुल सही फरमाया, जोरदार तालियां बजाएं भाई।
माशाअल्लाह, अल्लाह इनकी कुर्बानी कबूल करे,
उस्ताद कह रहा है शरीफ भाई कि एम पी में इसमें का प्रोग्राम पहली मर्तबा इंडिविजुअल खरीदो फरोख्त करके नहीं बल्कि बकरे बनाए उन्होंने।
अल्लाह इनकी कुर्बानी कबूल करे।
शरीफ भाई का कहना पूरे मध्य प्रदेश में, इसलिए जोरदार तालियां बजाएं हम सब।
और माशाअल्लाह कुर्बानी के लिए बकरे हैं ये, कोई व्यापार के लिए है नहीं।
बेहद
अल्लाह इन लोगों की मेहनत कबूल करे, कुर्बानी कबूल करे परवरदिगार आलम। और माशाअल्लाह बकरे की तैयारी देखिए आप लोग सबके सामने ही है।
जी,
बकरा अल्लाह ने एक से एक पलवा है, बहुत मेहनत करते हैं गोलू भाई।
बहुत शानदार, जज़ाक अल्लाह। आप हजरात ने अपने
ये हमारे वसीम भाई इंदौर से हैं, अमीन पहलवान के लड़के हैं। वसीम भाई जरा आप दो शब्द बकरे के लिए बोलिए और आपकी कलाकारी बताइए कि बकरे में क्या कमी बेशी है या जो भी अच्छा ही है वो बताइए। आप इधर आइए, आप आगे आओ, उधर पीछे मत छुपो, छुपोगे तो छुप जाओगे।
देखो आ, आप लोग, आप मेरे उस्ताद, आप मेरे उस्ताद हो, ये तो आपको खुद को मालूम है, मैं आपके सामने कुछ कह नहीं सकता हूँ।
हाँ। हाँ।
आपका शागिर्द हूँ देखा जाए तो।
हाँ।
और
छोटा भाई है मेरा।
हाँ
नहीं, और आप मुझसे कहेंगे तो मुझको थोड़ी बहुत शर्म आएगी।
हाँ, सही बात।
नहीं
अब आ, आ, नहीं, आपके सामने मैं कुछ नहीं कह सकता।
हाँ, बहुत अच्छी बात है। हाँ, बहुत अच्छी बात, अच्छी बात,
अल्लाह इनकी कुर्बानी कबूल।
बहुत अच्छी बात। हाँ, बैठो वहाँ।
और दो शब्द जैद भाई हैं, अभी इनका Bakra इंदौर में कंपटीशन था मऊ में पूरे एम पी का, तो उसमें एक सौ पिछहत्तर किलो करीब आया था Bakra.
चल।
अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह, तारीफ के काबिल चीज़ें भी हमारा वसीम भाई गोलू भाई की, और अल्लाह इनकी कुर्बानी कबूल करे परवरदिगार।
हाँ,
तो माशाअल्लाह बकरे में कोई ऐसी चीज़ नहीं कि जिसका कुछ नकार सके।
हम्म,
बात मेरे दिल में आई है वो बोलूँगा माफ़ी के साथ में, अगर किसी को बुरा लगे तो माफ़ी चाहता हूँ।
हाँ। जी
Bakra बनाना अपनी जगह है, बकरे को खिलाना अपनी जगह है, लेकिन गोलू भाई की और उनके वालिद साहब की और उनके भाई का जो जज्बा है कुर्बानी के लिए, वो काबिल तारीफ है।
जी, सुबहान अल्लाह, जोरदार तालियां बजाए।
साल दर साल जो बकरे तैयार करके खुद कुर्बानी करना और इतनी तादाद में, ये काबिल तारीफ है और काबिल दीद है। तो यही मैसेज मैं अपने बकरेबाजों को, भाइयों को देना चाहूँगा कि हम बकरे तो बहुत पालते हैं और Bakra लाते हैं लाख रुपए का, पचास हजार का, दो लाख का, पाँच लाख का भी ले लेते हैं पालने के लिए, शौक ही ऐसा है। और फिर उस पर उम्मीद लगाते हैं कि यार ये दो लाख का लिया तो ढाई का तो हो गया, तीन का तो हो गया। एक Bakra में मैसेज दूंगा कि सबसे पहले कुर्बानी का बांधे अपने घर पे, फिर पालने के और बेचने के बांधे, तो उसको जज्बा बोलते हैं।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया,
तो ये जज्बा पैदा करें, गोलू भाई से सीखें कुछ, इंशाअल्लाह अल्लाह बहुत बरकत देगा अपने कारोबार में भी।
इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह, बहुत बढ़िया, तालियां बजाए भाई।
बस इतना ही कहना चाहूँगा।
बहुत सटीक मैसेज, इस्लाही तनकीद आपके सामने करी, ये बड़ी बात है।
अताउल्लाह भाई कुछ कहेंगे।
अब अताउल्लाह भाई साहब जो आज के हमारे इस प्रोग्राम के चीफ गेस्ट हैं, मैं बहुत ही अदब के साथ चीफ गेस्ट के बाद में मैं ज़रूरी नहीं समझता कि फिर कोई और वक्ता बोले। मैं अताउल्लाह भाई से गुजारिश करूंगा कि वो आज के इस कुर्बानी के जानवरों के मुतालिक अपनी ख्यालात का इजहार करें।
अस्सलाम वालेकुम सभी भाइयों को।
भाई आवाज़ बढ़ाओ यार थोड़ी सी प्लीज़। हाँ आवाज़ माइक, हाँ
वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
आप सब भाई लोगों को बहुत शुक्रिया यहाँ आए अपना टाइम निकाल कर,
माइक पास में।
अच्छा, अल्लाह
और गोलू भाई, उनके भाई और उनके वालिद साहब का बहुत शुक्रिया जो इन्होंने प्रोग्राम करा है, और ये शौक बढ़ाने के लिए है, दिखावे के लिए नहीं है।
अल्लाह रहम, हटा दो उसको यार।
इनकी जो कुर्बानी अल्लाह पाक उनको कबूल करे।
बहुत बढ़िया
शुक्रिया।
माशाल्लाह। सबसे बड़ी बात यह है कि हाटों के अंदर और बड़े बड़े बकरे बाज जो बकरे पालते हैं उसको खरीदो फरोख्त के हिसाब से करते हैं। हो हो सुबहान अल्लाह, वाह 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 वाह
देखो माशाअल्लाह सिराज भाई, एम पी की सबसे भारी कुर्बानी माशाअल्लाह,
वाह वाह, सुबहान अल्लाह। जोरदार खड़े होकर तालियां बजाइए, सब लोग खड़े होकर तालियां बजाइए।
एम पी की सबसे भारी कुर्बानी माशाअल्लाह। गोलू भाई, वसीम भाई, सबसे भारी कुर्बानी।
देखिए उसकी कमर, उसका डिजाइन। ए बेटा सामने से हटो आप, बेटा आप इधर आओ, आप इधर आओ, आप सामने मत आओ,
माशाअल्लाह माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। तमाम तारीफ अल्लाह के लिए। और कुर्बानी देख लो आप, सबसे फर्स्ट नंबर क्वालिटी की एम पी में, सुभान अल्लाह।
इधर हटाओ, इनको नीचे उतार दो, नीचे उतार दो।
देखो एक और Bakra कहाँ है भाई, एक और लाओ। माशाअल्लाह
दोनों बकरे एक साथ आ जाने दीजिए, दोनों बकरों को एक साथ आ जाने दीजिए। सामने से हटिए आप।
देखो सुभान अल्लाह।
देखिए आप उसका सीना, उसकी खूबसूरती, उसकी हाइट, आप देखिए ये सब। जोरदार तालियां बजाइए एक मर्तबा। भैया आप क्यों नहीं बजा रहे हो? क्या आपको पसंद नहीं आ रहा है?
फर्स्ट कुर्बानी, सबसे भारी कुर्बानी एम पी की, सबसे भारी कुर्बानी।
लो आड़ा करिए अब थोड़ा सा, बस बस। वो दूसरा Bakra भी लाइए इधर वसीम भाई। अरे बकरे को भेजिए आप, आगे लाइए इसको, माशाल्लाह आगे लाइए, आगे थोड़ा सा।
थोड़ा पब्लिक को दूर रखो।
चलो आगे लाओ, हटो भाई। वाह वाह वाह, टाइगर नाम है इसका। जोरदार तालियां बजाइए, तालियां बजाइए जोरदार,
माशाअल्लाह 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 सुभान अल्लाह।
माशाल्लाह। देखो साहब माशाल्लाह। शादाब भाई कवर करिएगा, शादाब भाई किधर है? आइए आप यहाँ खड़ा हो जाओ। ओ वाह सुभान अल्लाह, वाह। देखिए साहब, ये मोमेंट कवर कर लीजिए आप, हटा लीजिए आप। अरे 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 कहाँ जाए, ये चलो नरे हटो यहाँ से। चलिए अब हारून भाई मामा साहब इस्तकबाल करेंगे, एक ट्रॉफी देंगे उनकी तरफ से। बहुत शानदार, बहुत शानदार। बस बस, दो गिर नहीं जाओ ऊपर से।
नहीं गिरेगा।
देख बेटा तू पीछे मत गिर जाना।
नहीं आरिफ भाई आपसे स्टार्ट करते हैं।
बस बस बस, हाँ एक
हाँ पहले इनके शेयर हो जाए। माइक हाथ में लेके बोलो, हाथ में लेके बोलो।
अरे ये पकड़ो, लो बोलो।
माशाअल्लाह, जैसा कि आज Bakra एक बकरेबाजी और कुर्बानी आज हदें पार कर ली माशाअल्लाह।
बैठ जाओ, बैठ जाओ।
तो इसी में एक शेर अर्ज करूंगा कि ना दिल होता ना दिल होता ना दिल रोता, ना दिल दिल से जुदा होता, ना दिल होता ना दिल रोता, ना दिल दिल से जुदा होता, ना आप इतने हंसी होते, ना हमारा दिल आप पे फिदा होता, ना हमारा दिल आप पे फिदा होता। तो माशाअल्लाह कुर्बानी कबूल करे अल्लाह ताला, नायाब चीज माशाअल्लाह।
आमीन आमीन माशाअल्लाह।
हम्म और वसीम भाई की डिमांड पे एक शेर और अर्ज करूंगा कि उन्हें चराना नहीं आता, उन्हें चराना नहीं आता और हमें चराई के सिवा कुछ नहीं आता। बकरेबाजी के दो ही उसूल है, एक उन्हें नहीं आता और एक हमें नहीं आता।
भोपाली गोट भोपाल Goat farm वाले आ रहे हैं, वो इस्तकबाल करेंगे हाजी साहब का। भोपाल के जो हमारे मेहमान आए हैं वो इस मौके के ऊपर हाजी साहब का इस्तकबाल करेंगे। हाजी साहब को इस्तकबाल कर रहे हैं भोपाल के Goat farm वाले हाजी साहब, शाह भाई, वसीम भाई, वसीम भाई भी आ जाइए। वसीम भाई, वसीम भाई इधर आओ यार। एक गोलू भाई का इस्तकबाल, वसीम भाई का इस्तकबाल हो रहा है, जोरदार तालियां बजाइए।
चलो इधर आ जाओ। गोलू भाई का इस्तकबाल किया जा रहा है, जोरदार तालियों से इस्तकबाल कीजिए।
भाई एक नंबर।
अभी अपन लोग प्रोग्राम देखते रहते हैं और करते रहते हैं। काफ़ी सारे भोपाल के इवेंट अपन ने आ, कवर किए हैं माशाल्लाह। भोपाली Goat farm के शहाब भाई और अपने सोहेल भाई और बहुत बड़े बड़े प्रोग्राम हुए। अभी आए हैं अपन खस्सी बकरे का जो है आ, प्रोग्राम अटेंड करने के लिए। इवेंट बहुत बढ़िया इवेंट हुआ है। आ, शुरुआत आपसे ही करता हूँ मैं, बताइए कैसा लगा इवेंट और बकरों की तैयारी देख के?
जी शादाब भाई, शादाब भाई देखिए इवेंट तो अपन ने बहुत सारे देखे, अभी टूर्नामेंट भी हुए जिसमें भाई ने फर्स्ट मारा, सेकंड लगा, और बहुत सारी जगह बकरे अपन ने देखे, लेकिन एक मंच पे एक आदमी के इतने सारे कुर्बानी के बकरे ये मैंने नहीं देखे।
हम्म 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 बिल्कुल, मेरे ख्याल से एम पी के अंदर पूरे कोई भी नहीं कर रहा होगा इतने भारी बकरों की पाल के
तो माशा जी एम एम पी में मेरा ये मानना सबसे बड़ी कुर्बानी हमारे गोलू भाई कर रहा है,
वसीम भाई गोलू भाई की
माशाल्लाह।
वसीम भाई कर रहा है, हाजी साहब कर रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल।
और शादाब भाई कुर्बानी के साथ साथ बकरे भी उतने ही नायाब हैं, क्योंकि एक मंच पे यहाँ पर मैं अकेला नहीं आया,
माशाअल्लाह माशाअल्लाह।
हम्म
यहाँ पर इतने बड़े बड़े उस्ताद हैं, हर शहर के उस्ताद हैं, हारून मामा हैं, उस्ताद हैं, शाह भाई भी भोपाल से आए हैं, आरिफ भाई हमारे, और कुछ अजमेर से, कुछ कहाँ से, तो ये सब खाली कुर्बानी के बकरे देखना है और
आरिफ भाई मेरे भैयू भाई इंशाअल्लाह।
हम्म माशाल्लाह।
उनकी तैयारी देखना है। तो माशाअल्लाह मेरे हिसाब से भाई अल्लाह कामयाब करे इनकी कुर्बानी, और जैसे अभी इन्होंने जितने बकरे उतारा इंशाल्लाह अगले साल और डबल करें।
तो आमीन आमीन
क्या कहते हैं उस्ताद?
इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह।
आमीन आमीन सुम्मा।
और भाई मुझे तो देख के शादाब भाई बहुत मज़ा आया, क्योंकि स्टेट पे बकरे ज़रूर आते हैं लेकिन हर आदमी के अलग अलग आते हैं, यहाँ एक आदमी के आए
हम्म बिल्कुल सही बात है।
एक आदमी के
और और कुर्बानी के आए सब माशाल्लाह।
ये बहुत बड़ी बात है। बिल्कुल उस्ताद आप कुछ बोलेंगे?
तो शहाब भाई आप भी बताइए, आंडू बकरों का शौक करते थे, अभी खस्सी बकरे माशाल्लाह एक से एक बकरे देखने को मिले। फिटनेस देख लो आप, बकरे का वज़न देख लो, कलर पैटर्न देख लो, हर चीज़ के अंदर माशाल्लाह कमी नहीं है बकरे के अंदर कोई भी।
शादा भाई अभी लास्ट प्रोग्राम में शरीफ भाई भोपाल आए थे एक प्रोग्राम में, एक Bakra लॉन्चिंग में, तो उनने मुझसे किया था कि तुम मेरे को एक नर Bakra दो, इस साल मैं नर Bakra तैयार करूंगा।
हम्म हम्म हम्म
और मैं शरीफ भाई से कहता हूँ, गोलू भाई से कहता हूँ, हमारे वसीम भाई से कहता हूँ कि मुझे एक हत्ती दो। सब कुछ बदल दिया इन लोगों ने, आज से सोच बदल दी, दिमाग पूरा हैंग कर दिया कि ऐसे बकरे देखने को मिल रहे हैं। बाकी में यार हक के गोलू भाई आपको सलाम है, वसीम भाई आपको बाकी में मेहनत है, शरीफ भाई आप लोगों की। बाकी में आज शौक क्या होता है, हमारे मामा को तो हम देखते ही रहते हैं खैर, लेकिन बाकी मैं आज लाइव देख के मज़ा आ गया कि क्या बकरे तैयार करें आप, शौक बढ़ गया।
अल्हम्दुलिल्लाह।
अल्लाह ने चाहा तो भोपाली Goat farm पे भी मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आप लोगों जैसा नहीं तो आप लोगों की बराबरी करने की तो कोशिश करूंगा, नकल तो करूंगा इंशाल्लाह। और फिर आप उस्ताद लोग कॉपी तो करेंगे
नहीं इंशाअल्लाह मेहनत आप करोगे, अल्लाह कामयाब करेगा।
अरे हम ओरिजिनल नहीं लेकिन कॉपी कर लेंगे।
इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाल्लाह। भाई बहुत भारी तैयारी है भाई।
आइए उस्ताद कुछ कहना चाहेंगे। हाँ उस्ताद।
शरीफ भाई आप भी बताइए, अभी माशाल्लाह बैक टू बैक अपन वीडियो बना रहे हैं, अलग अलग प्रोग्राम में जा रहे हैं, लेकिन ये एक ऐसा प्रोग्राम है जहाँ कोई भी Bakra फोर सेल के लिए नहीं है, सब माशाल्लाह कुर्बानी होने वाले हैं बकरे।
तो आपको इतने बकरों में से कौन से बकरे सबसे ज़्यादा अच्छे लगे?
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम।
इसमें एक भी Bakra ऐसा नहीं है कि जिसको अपन किसी में छोटा बड़ा कर लें या किसी बकरे को अपन मुन्नी सा बता दें।
हम्म हम्म
जैसे अपने पूरे एम पी में अभी अपना सोहेल भाई ने जो भोपाल में लॉन्चिंग करी थी बकरों की, एक प्रोग्राम वो देखा है और वो तो खैर बेचने वालों का था और ये कुर्बानी का है।
जी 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 अल्हम्दुलिल्लाह। हम्म हम्म जी जी।
मैंने दो ही प्रोग्राम में फ़र्क है, ये कुर्बानी का है, वो बेचने का थे।
हम्म हम्म नहीं नहीं, वो भी कुर, वो भी कुर्बानी वाले थे,
बाकी ऐसे प्रोग्राम ऐसे
वो भी पूरे कुर्बानी की,
पूरे कुर्बानी के थे। और माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह।
पूरे कुर्बानी के थे, वो आंडू बकरे थे।
बाकी सोहेल भाई और गोलू भाई ने तो इतिहास रच दिया अभी एम पी में।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
इस तक के पहुंचने में आदमी को अब बहुत टाइम लगेगा। आदमी एक Bakra पालता है, चार साल तक तो उसका नाम लेता है, मैंने ऐसा पाला था, ऐसा कुर्बानी करा था। अरे वो था नहीं, या तो है, एक के बाद एक है और हर साल एक से एक रिजल्ट है।
हाँ सही बात है,
या तो गोलू भाई का, वसीम भाई की मेहनत, अल्लाह इनकी कुर्बानी कबूल करे।
सही है। आमीन आमीन।
और हमारे एम पी वालों की जान, दिलों की धड़कन, हारून मामा जान, दो बात बोलेंगे।
हम्म बिल्कुल
पहले वो शेर
शुक्रिया शुक्रिया शुक्रिया।
बिल्कुल। देखो हारून मामा, शुरुआत शुरुआत तिल से होगी।
सबसे सबसे पहले जिस जब सबसे पहले मैं दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूँगा एम पी वालों का, जिन्होंने इस शौक को इतने इस आयाम पे पहुँचाया गया।
हम्म हम्म
इंशाअल्लाह मैं कहता हूँ कि पूरे हिंदुस्तान के अंदर एक नंबर बकरे इन्होंने तैयार किए, चाहे आंडू हो चाहे खस्सी हो। और मैं कहता हूँ कि आज का जो प्रोग्राम था ये एक और इतिहास बन गया हिंदुस्तान के अंदर।
हम्म
खस्सी बकरों में सिंगल कुर्बानी करने वाले के जो बकरे या शो में आए, एक से एक बकरे माशाअल्लाह, मतलब तारीफ अल्लाह की, अल्लाह इनकी कुर्बानी कबूल करे और दिल से दुआ है कि अल्लाह इनकी दिल कुर्बानी कबूल करे और इन्हें खूब तरक्की और खूब तरक्की दे इनको।
हम्म देखने को मिले। बेशक बेशक।
आमीन।
और फोर्स कर रहे हैं उस शेर के लिए कि मेरा परफेक्ट शेर है कि तू कातिल तेरा तिल तिल कातिल, तू कातिल तेरा तिल तिल कातिल, किस किस को इल्जाम दूं या सब कातिल ही कातिल, वो बकरों में थे।
आपका परफेक्ट है।
शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत शुक्रिया भाई।
दो शब्द हमारे आरिफ भाई मास्टर हैं, एम पी के बहुत जबरदस्त हस्ती है ये भी।
आरिफ भाई फ्रंट में आइए।
ये आज की बकरेबाजी नहीं इस आदमी की, बहुत पुरानी बकरेबाजी है। जरा जाओ जरा,
आरिफ भाई बहुत भारी भारी बकरे आपके भी मैंने कवर किए हैं दो हज़ार इक्कीस के अंदर, उस टाइम पे आपका आपका इंटरव्यू लिया था।
जी जी
अभी जब मुलाकात हो रही है तो अभी इन बकरों के बारे में बताएं आप।
जी भाई, वो बकरे देखे थे आपने सेल के थे शादाब भाई, और ये बकरे माशाल्लाह कुर्बानी के हैं, और एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, अल्लाह का करम है कि दर्जन के हिसाब से बकरे।
जी जी, कुर्बानी के बकरे हैं। जी जी माशाल्लाह।
तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ मैं कि गोलू भाई ने जो जज्बा जगाया, वसीम भाई ने, तो मैं ये दुआ करूँगा कि हम बकरे बाजों में जज्बा जागे कि हम बेचने के लिए जो एक से एक बकरे तैयार करते हैं ना, तो कुर्बानी का भी एक ऐसा Bakra तैयार करें कि उसको दुनिया देख के और वो हमारे पीछे वाले उससे थोड़ा सा सीखें और उनको भी ये जज्बा जागे कि हम भी ऐसी कुर्बानी करेंगे।
हम्म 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 सही है, सही है,
तो आज जैसे अपनी तबीयत खुशी, दिल खुश हुआ देख के, तो अल्लाह इनकी कुर्बानी कबूल करे, आमीन सुम्मा आमीन।
बिल्कुल। आमीन आमीन
और इसी तरह से इनको इनको खूब तरक्की दे अल्लाह ताला, और इस तरह से और कामयाब करे कि आगे और इससे अच्छी कुर्बानी की सलाहियत दे।
और मास्टर साहब अभी तो सिर्फ बकरे दिखाए, मेंढे दुम्बे तो बाकी है।
अभी तो ये बकरे देखें, मेंढे भी इनके पास बहुत लाजवाब है अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अच्छे अच्छे मेंढे हैं इनके पास कि जो मतलब वाकई एम पी में कुर्बानी के लायक ऐसे मेंढे नहीं होंगे।
आमीन। इंशाअल्लाह वो भी फ्यूचर में कवर करेंगे। बिल्कुल
देखे मैंने
हाँ नहीं है, नहीं
पाल के
बहुत अच्छे मेंढे हैं, पाल के, खुद पाल के कुर्बानी।
पाल के, वही पाल के।
माशाअल्लाह, ठीक है
जैसे हम लोग तो ख़रीदते हैं, बेचते हैं और बेचने के लिए पालते हैं, लेकिन अल्लाह ने उनको इतनी काबिलियत दी है कि खुद कुर्बानी के लिए पालते हैं इतने बकरे इतनी तादाद में और इतने अच्छे तैयार करके कुर्बानी करते हैं। ये एक अपने आप में मतलब तारीफ़ काबिल शौक़ है ये, इसके लिए दाद देनी पड़ेगी।
माशाअल्लाह।
और गोलू भाई, वसीम भाई और हाजी साहब को सलाम करता हूँ मैं इसके लिए, और दुआ करूँगा कि कुर्बानी इनकी अल्लाह ताला कबूल करे।
आमीन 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 आमीन।
हाँ हाँ, अरे उस्ताद बोलो ना यार।
तो वसीम भाई अस्सलाम वालेकुम, आप भी बताइए भाई बकरों के बारे में।
थोड़ा सलाम।
भाई माशाल्लाह बहुत अच्छी तैयारी करी है,
फर्स्ट टाइम ही देखे अभी ये बकरे या पहले भी देख चुके थे आप?
फर्स्ट टाइम देखे मैंने माशाल्लाह, बहुत प्यारे भाई माशाल्लाह माशाल्लाह।
कैसे लगे बकरे आपको? सब बकरे अच्छे हैं माशाअल्लाह। चलिए शुक्रिया।
अल्लाह इनकी कुर्बानी कबूल करे अल्लाह पाक।
अताउल्लाह भाई भी हैं पीछे, आप माइक दीजिए उन्हें। अस्सलाम वालेकुम।
शादाब भाई अपना अताउल्ला भाई हैं एम पी में, और यानी पहली बार में आए हैं ये कुर्बानी के प्रोग्राम में।
हम्म हम्म किसी प्रोग्राम में? जी जी।
हाँ, और बहुत बड़ा नाम है इनका, जमजम Goat farm.
हम्म हम्म
नाम तो अल्लाह और अल्लाह का रसूल का, बाकी अपन उसके उम्मती हैं अल्लाह का रसूल के।
बिल्कुल, बेशक बेशक
हाँ, और अपन उसकी सुन्नत का काम कर रहे हैं, तो बहुत बड़ा नाम है अल्हम्दुलिल्लाह।
बेशक। हम्म
दो शब्द बोलिए आप।
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम। दो शब्द।
सदा भाई, आप भी पूरे इंडिया में घूमते हो माशाअल्लाह, लेकिन कंपटीशन अपनी जगह है।
जी अल्हम्दुलिल्लाह।
और जो कुर्बानी करके तैयार करे हैं अपने गोलू भाई ने,
हम्म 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 जी जी
माशाअल्लाह,
तो ऐसी कुर्बानी माशाअल्लाह बहुत बेहतरीन है कुर्बानी, और अल्लाह पाक इनकी कुर्बानी कबूल करे।
जी जी। आमीन आमीन आमीन।
आमीन सुम्मा आमीन।
तो अभी गोलू भाई आपसे ही मैं पूछता हूँ।
मेरे जगह तो शरीफ भाई बोलेंगे, मेरी जगह शरीफ भाई बोलेंगे।
दो दो ठीक है शरीफ भाई।
बगैर अपने ये गोलू भाई भाई है
अस्सलाम वालेकुम, मेरी जगह शरीफ भाई बोलेंगे।
वालेकुम सलाम। तो शरीफ भाई थोड़ा सा कैमरा शाही नेचर है गोलू भाई, ज़्यादा बात नहीं करते हैं कैमरे के ऊपर, लेकिन ओवरऑल पूरे बकरे देखे, बकरे देख के बहुत मज़ा आया।
जी, माशाअल्लाह।
और अब इंशाल्लाह पब्लिक को भी शौक़ देख के मज़ा आएगा। अब जो लोग इस प्रोग्राम में नहीं आ सके तो वो इंशाल्लाह यूट्यूब पे देखेंगे।
एक बहुत ज़बरदस्त शख्सियत है यहाँ पे नदीम भाई, उनको शायद राणा कहते हैं।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल। <laughs> नदीम भाई दो शब्द गोलू भाई के लिए और उनके जानवरों के लिए।
माशाअल्लाह। देखो जानवर तो जितने भाई आए हुए हैं सबने देखा ही है।
हम्म
माशाअल्लाह,
अल्लाह ताला इनकी कुर्बानी कबूल करे और इनके घर के जो बच्चों की मेहनत है, और गोलू भाई, लड्डू भाई, मोहसिन भाई, माशाअल्लाह पूरे परिवार को शौक है, पूरे परिवार की शौक की वजह से बकरे माशाअल्लाह ऐसे तैयार हुए और अल्लाह ताला इनकी कुर्बानी कबूल करे।
हम्म हम्म
अपना राजा भाई, राजा भाई।
Thank you.
और माशाअल्लाह बकरों का भी शौक है, ये पुराने बकरेबाज है, ये दो लफ्ज़ ये कहना चाहेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। लाल मोहम्मद जी शेख।
ठीक है। आ, आपके घोड़ों का शौक तो देखा है ना, घोड़े पालते हैं। अभी बकरों के बारे में बताएं, घोड़ों से कम नहीं है ये बकरे भी।
बकरों के बारे में तो सिर्फ मैं इतना ही कहना चाहूँगा, माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह इनको बद नज़र से बचाए और इन सब भाइयों की और बकरों की तंदुरुस्ती रखे और इनकी कुर्बानी कबूल करे।
आमीन आमीन आमीन। मीजान भाई माशाअल्लाह, आप भी बताइए बकरों के बारे में।
भाई कुर्बानी तो देखो अभी सब कर रहे हैं और कंपटीशन भी खूब हुए है। बाकी एक मैं बात अल्लाह के हुक्म से दावे से कह सकता हूँ, हिंदुस्तान में अभी सबसे बड़ा Bakra ही नहीं का है माशाअल्लाह, और कुर्बानी का और अल्लाह इनकी कुर्बानी कबूल करे,
कुर्बानी
अल्लाह कबूल करे। शुक्रिया भाई। आ, भाई साथ में है गुड्डू भाई, वालेकुम सलाम। आप भी बकरों के बारे में और गोलू भाई के बारे में दो शब्द बोलिए प्लीज।
माशाअल्लाह भाई, इनकी जो कुर्बानी है और इनका जो जज्बा है उसको सलाम है।
बिल्कुल बिल्कुल,
अल्लाह इनकी कुर्बानी कबूल करे।
सही है, ठीक है भाई, शुक्रिया।
जल्दी से नीचे उतरो।
तो शरीफ भाई अभी वीडियो को एंड करते हैं। वसीम भाई भी कुछ बोलना चाहेंगे? वसीम भाई
आप ये हमारे वसीम भाई हाजी से,
वसीम भाई
हमारे वसीम भाई है,
मैसेज दो।
एक मिनट, हाँ।
आप तो सिर्फ मैसेज दो, माइक दो वसीम भाई को कि कुर्बानी के बकरे हैं तो आवाम जो है अभी जो वीडियो देख रही है उनको क्या मैसेज देना चाहोगे?
आवाम को यही मैसेज दूंगा भाई, आप जा जाके हिस्से की कुर्बानी में हिस्सा ना लें, तकरीबन छोटे ही लाएं लेकिन एक Bakra लाएं।
अगर साहिब हैसियत है तो
पाल के कुर्बानी करें, नहीं जरूरी नहीं पाल के लाएं, लेकिन कम से कम एक Bakra खुद का लाएं ताकि अपनों को फ्रिज में जमा नहीं करना पड़े। हाँ, नहीं तो क्या होता है आजकल देख रखा हमने, एक नहीं, सब मालूम है, बहन खाला भांजी मुमानी सबके रिश्ते बन जाते हैं वहाँ पे Bakra कुर्बानी होते ही।
एक एक साल तक काम में लेते हैं।
सही है,
कम से कम एक छोटा Bakra करो यार भाई साहब।
वसीम भाई के यहाँ पे तो ये समझ लो कि बस जो सुबह कुर्बानी हो जाती है उसके बाद में सब बढ़ जाता है, दूसरे दिन फिर दूसरी कुर्बानी होती है। वाला काम नहीं है रखने का, क्योंकि उनका काम ही यही है।
बिल्कुल बिल्कुल।
ये तेरान भाई सलाम करेंगे,
सलाम करो सलाम करो
तेरान भाई, भाई। हमेशा माशाल्लाह आप ट्रेंडिंग में रहते हैं आपके सरनेम की वजह से, तो आप भी एक दो लफ्ज़ बोल दीजिए गोलू भाई के लिए।
वालेकुम सलाम। मैं पहले तो सबको सलाम करता हूँ, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और अल्हम्दुलिल्लाह गोलू भाई का तो मैं हर साल आता ही हूँ, और इस साल आने का मेन मकसद यही था, ये जो Bakra है अल्हम्दुलिल्लाह मैंने दिया हुआ है, और अल्हम्दुलिल्लाह नेक्स्ट ईयर भी इंशाअल्लाह अपना ही Bakra आएगा।
आपने सेल किया था। जी जी जी, माशाअल्लाह।
वो मैं दे चुका हूँ ऑलरेडी वो मैं इंशाअल्लाह गोलू भाई कहेंगे तो लॉन्च करूँगा, वो मैं दे चुका हूँ अजमेरा क्वालिटी में।
अच्छा, चलिए इंशाअल्लाह नेक्स्ट ईयर वो भी कवर करेंगे बहुत बहुत शुक्रिया।
इंशाअल्लाह। खैर मैं याद रखना सदा भाई और तमाम एम पी के जितने भी हैं उनको मेरा फिर से एक सलाम अर्ज है और सबको दुआ खैर में आया। और हमारे अब्दुल्ला पठान साहब मेरे उस्ताद पठान साहब,
पठान साहब माशाअल्लाह गोलू भाई का शौक देख के क्या बोलना चाहेंगे आप?
अरे माशाअल्लाह पठान साहब से लो साहब थोड़ा हमारे अरे भाई
हम्म शौक और बकरे माशाअल्लाह किस लेवल के लगे?
और इनके जैसा शौक कुर्बानी के अंदर
मेरा यहाँ तक के ख्याल है कि कोई नहीं कर सकता।
सही बात है।
एम पी में तो भाई मुश्किल है क्या, और आने वाले दो चार पाँच साल अभी तो गोलू भाई का ही मामला रहेगा, बाकी अल्लाह है मालिक है।
हम्म हम्म जी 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 इंशाअल्लाह।
बाकी दो तीन साल तो अभी गोलू भाई सबसे टॉप पे थे और टॉप पे ही रहेंगे कुर्बानी के मामले में।
हम्म इंशाअल्लाह। और सीरियसली गोलू भाई मैं भी आपसे बोलना चाहूँगा कि माशाअल्लाह बकरे बहुत कवर करते हैं, लेकिन कुर्बानी के बकरे तो ये कवर करने में और ज़्यादा मज़ा आता है, बहुत अच्छा लगता है। और लोगों को भी यही बोलना चाहूँगा भाई कि ज़्यादा से ज़्यादा कुर्बानी करो पाल के खुद।
भाई ये खुशी वा, खुशी वाला मामला रहता है। ये हमारा ये क्या है, कुर्बानी का खुशी का एक वो रहता है।
जी जी बिल्कुल।
और जैसे ये प्रोग्राम करना, एक दूसरे को मिलाना मिलना, ये एक बाहर से बुलवाना बहुत बड़ी बात है।
हम्म
और ये शौक गोलू भाई का अल्लाह ने बहुत बड़ा बना दिया कि
जी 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 जी
और आप देख ही रहोगे इनके चाहने वाले कितने आए,
वो इस जगह पे पहुंच गए हैं कि अल्लाह इधर एम पी में तो कोई जोड़ नहीं है इनकी।
सही है,
और जो भी इनसे
अल्लाह ने जो
अल्हम्दुलिल्लाह,
मोहब्बत करता है वो तो चल के आया, नौ नौ सौ किलोमीटर से आए लोग।
सही बात है
देखो आप बाहर के लोग कितने मेहमान आए हुए यहाँ पे।
ये हमारे भाई देखो जोधपुर से आए,
जी। अच्छा, मैं सोच रहा था कि दो सौ किलोमीटर मैं ही दूर आया हूँ, लेकिन यहाँ आने के बाद पता चला लोग हज़ार किलोमीटर आठ
हाँ,
हजार किलोमीटर से, और केवल गोलू भाई की मोहब्बत में।
सौ किलोमीटर से भी दूर आए।
कुर्बानी इनकी अल्लाह कबूल करे।
शादाब भाई, मैं बाईस सौ किलोमीटर का ट्रैवल करके आया हूँ।
बाईस सौ किलोमीटर कहाँ से?
हाँ, मैं मैं जोधपुर से दिल्ली गया, फिर दिल्ली से भी आगे जाके फिर उस पर उज्जैन आया हूँ, सिर्फ गोलू भाई की मोहब्बत के पीछे।
माशाअल्लाह भाई, तो ये आपकी मोहब्बत है।
और अफजल भाई?
और अफजल भाई आप भी दो लफ्ज़ कीजिए हमारे गोलू भाई के लिए।
भाई कुर्बानी के मामले में तो माशाअल्लाह सालों से सब देखते भी आ रहे हैं गोलू भाई के वहाँ की कुर्बानी।
हम्म
और शादाब भाई इस साल की जो कुर्बानी है माशाअल्लाह हर साल गोलू भाई कुछ नए तरीके से बढ़ाते जाते हैं जानवरों को, कम होने नहीं देते।
जी जी
उनका काम ऐसा है कि बढ़ती जाए बस कुर्बानी और अल्लाह और बढ़ाते जाए उनकी कुर्बानी।
माशाअल्लाह भाई,
और इस साल के जो बकरे तो आपने देख ही लिए हैं, इस साल के साथ साथ अगले साल की तैयारी उनकी कंप्लीट ही है, एक साल पहले ही कंप्लीट रहते हैं वो।
सही है माशाअल्लाह।
और माशाअल्लाह ऐसे हमारा गोलू, हाँ बिल्कुल तैयारी कंप्लीट ही रहती है उनके माशाअल्लाह।
बैकअप साथ में रहता है, बहुत बढ़िया।
हर साल ऐसी तैयारी कंप्लीट रहे और ऐसी बकरे खुद पाल कर कुर्बानी करे, उसका सवाब भी अलग है।
हम्म आमीन आमीन।
अल्लाह उनकी कुर्बानी कबूल करे।
Thank you भाई। आपका नाम?
मेरा नाम सईद बावा।
सईद भाई। सईद भाई आप भी दो लफ्ज़ बोल दीजिए।
मैं यही कहूँगा कि साहब गोलू भाई बहुत बढ़िया कुर्बानी करते हैं और बहुत अच्छी कुर्बानी करते हैं। हर साल हर साल बढ़ के कुर्बानी करते हैं। जो इस साल करा अगले साल और बढ़ के करेंगे, मतलब उनकी कोशिश आगे रहती है।
हम्म चलिए ठीक है,
ठीक है शादाब भाई।
ठीक है भाई, बहुत बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का। अल्लाह हाफिज़।